है क्या दरसल दुदिय विश्वीत के सबे अग्रेज सरकार ने थलसीना में चमार रेजिमेंट बनाई थी जो उननीसो त्यालिस से उननीसो चालिस दन अस्तितु में रही थालिटों के कल्यार से चुड़े संकटरों और चार्टब का तावा है कि पीर चमार रेजिमेट को अंग्रेजों ने प्रति बत्रिज कर दिया था अंग्रेजों रेजिमेट को अजाद लिगवाइद पुच से मुगाबला करने के लिए सिल्दपूर भेजा इस रेजिमेंट का देटूत कैप्टन मोहलाल कुरिल ने किया था जहां कैप्टन कुरिल ने देखा कि अंग्रेज चमार रेजिमेंट से तैनिकों के हातों अपने ही देशवासियों को मरवा रहे हैं प्रमार रेंजबन को आइनें में सामिल कर अंग्रेजों के खिलाब युद करने का टेंडने लिया इसके बात अंग्रेजोरे Wow रेंजबन की के जंगलों में पिटक रहे है, जो पख़ड़े गए, मोज के घाट गार दीये गए केप्टन को अलाल कुली की युद्बंदी कर दिया गया, जिरे आजाद के बाद किया कर दिया गया था, शमार रेजिमेट से तीन साल अस्टित में रहे थे, अब दिना में इस रेजिमेट की बहाले के लिए पहली पार कांगरी डडाई शुरू पुछी है, इसकी मांग को ले सरी तो गया है, बड़ा मामला महली पार इस सत्त पर उठाया जा रहा है, शिश्वर सिंग ने मीडिया से 25 से कहा कि आज दरकार पुछी स्पीच कर दिया है, चवाब आगा गया है, आखिर इस रेजिमेट को इन कारोलों से बंद किया गया, आपको यह भी बता दे कि चवार रेजिमेट और उठाय के बहादोर सेलिकों के विजरो की कहानी, उनी की नामा किताब की लेखक 17 से जेट्यों के इस रेजिमेट पर शूत कर रहे हैं, शिंग ने मीडिया से 5 से बताया कि इस रेजिमेट के तीन सेलिक अभी इस दिता है, इस सेलिक रहें चुटिलाल जोनी पत्के रहने वाले हैं, थीन माहा पहले जीद्यों के मोडन इस्ट्री डिपार्ट्मेट में रेजिस्ट्रेशन हुआ है, इसका विशह प्रिटिस्ट का लिए संदरच्णा में समार रेजिमेट पर एक तैसे हाथ निक अधियार है, यह रेजिमेट भी उतनी की कामने कार्मी देगा